So we have another set of DI question जो कि बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। CAT का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। आपको पता है BANK में जो मेंस का लेवल हो गया है उसमें कहीं ना कहीं ऐसे लेवल के क्वेश्चंस दे ही देते हैं, ठीक है। 2000 पता नहीं शायद 8 या 9 का क्वेश्चन है ये, राइट। 2008-9 के आसपास ये क्वेश्चन जो है आपका CAT एग्जाम में आया है, ठीक है। आइए देखते हैं क्या 8 से पहले का होगा, 9 से पहले का होगा, बिकॉज ये जब ऑफलाइन CAT हुआ करता 2009 से तो CAT ऑनलाइन हो गया था, उससे पहले का ही होगा। चलो देखते हैं, बड़े ऐसा सवाल है, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। ये एक ऐसा DI का क्वेश्चन है जिसमें कि तुम कैलकुलेशन के साथ साथ अगर तुम्हारी लॉजिक अच्छी है तभी तुम इस क्वेश्चन को कर पाओगे। It is logic plus calculation and some amount of DI as well, है ना। ग्राफ की भी अंडरस्टैंडिंग अच्छे से होनी चाहिए। तो इसीलिए इस तरह के क्वेश्चंस को वो विद्यार्थी अच्छे से करेंगे जिन्होंने प्रैक्टिस बढ़िया की है, ठीक है। आइए देखते हैं, let us try and do it. पहले समझते हैं सवाल को क्या है और उसके बाद फिर एक एक करके सारे सवाल करने का प्रयास करेंगे। तो आइए हम सवाल को पहले जरा देखते हैं क्या है सवाल हमारे पास। Answer the following on the base of this. The following pie chart gives the details of the runs scored by 5 batsmen in a match. 5 बैट्समैन ने जितना भी रन बनाया किसी मैच में, है ना, उनके बारे में डिटेल यहाँ से पता लग रहा है। Only 5 players batted during these innings, यही 5 खिलाड़ी खेलेंगे। इसका मतलब टीम का जो टोटल स्कोर है वो इन्हीं के स्कोर से निकल के आएगा, ठीक है। Gives the percentage of and the table, ये जो टेबल है, ठीक है, ये वाला table gives the percentage of run scores scored in fours six by these players. कितने चौके छक्के इन्होंने कितने प्रतिशत रन चौके छक्कों से बनाए ये यहाँ पे दे रखा है। सचिन ने जितने भी रन बनाए उसका 36.36% चौकों से बनाया, 18.18% छक्कों से बनाया, ठीक है। कैफ ने जितने भी रन बनाए उसका 64% चौकों से ही बनाया और 0% छक्के से बनाया, एक भी छक्का नहीं मारा होगा बेचारे ने। कैफ और द्रविड़, मतलब काफी रियलिस्टिक डेटा लग रहा है ये, है ना, काफी रियलिस्टिक डेटा लग रहा है। ओके, किसी मैच का ले लिया होगा इन्होंने actual data. All other runs scored by each player was an equal number of ones and twos, यानी बाकी जितने भी रन चौके छक्कों के अलावा लगे हैं वो equal number of ones and twos हैं। क्या मतलब है कि अगर उसने एक सिंगल लिया है तो एक ही डबल लिया है, अगर 3 सिंगल लिए हैं तो 3 ही डबल लिए हैं। ये वाली लाइन काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इस बात को तुम्हें बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। यानी अगर किसी खिलाड़ी ने 3 रन सिंगल से बनाए हैं तो उसने 6 रन डबल से बनाए होंगे। जितने सिंगल हैं उतने ही डबल हैं, equal number of ones and twos, ठीक है। I hope you get this logical point. India's total score was the lowest number. अब देखो यहाँ पे भी टोटल स्कोर कितना है पता नहीं, साधारण सवाल होता प्री लेवल का तो हम लोग यहाँ पे बोल देते भाई ये टोटल स्कोर है बताइए क्या होगा, लेकिन यहाँ पे क्या है, was the lowest number which satisfies all these conditions.
अब ऑल दीज कंडीशन से तुम क्या इंटरप्रेट करते हो? इंटरप्रिटेशन क्या है हमारी? हमारी इंटरप्रिटेशन ये होनी चाहिए, एक मिनट जरा होल्ड करना, फोन जरा बंद करो। तो स्मॉलेस्ट सच टोटल है, तो यहाँ इस, इस लाइन से क्या समझ में आती है बात? इस लाइन से मुझे ये बात समझ में आती है कि जो हमारा स्कोर होगा वो एक सबसे छोटा ऐसा नंबर होगा जो कि इन सारी बातों को फॉलो करेगा। अब नंबर ही होगा, है ना। अगर सपोज करो मैं टोटल सौ रन बनाता हूं तो सचिन चौकों से कितना बनाएगा? छत्तीस दशमलव तीन छः प्रतिशत बनाएगा। तो क्या ये संभव है? नहीं। चौके जितने भी होंगे हमेशा फोर के मल्टीपल्स होंगे। चार रन हो सकता है, आठ रन हो सकता है, राइट, बारह हो सकता है, सोलह हो सकता है, चार का मल्टीपल ही तो होगा। थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स क्या डेसिमल में कभी रन बनाना संभव है कि भाई सचिन ने साढ़े छत्तीस रन बनाए? नहीं भाई, नहीं संभव है। या तो छत्तीस बनाएगा या फिर सैंतीस बनाएगा, साढ़े छत्तीस संभव नहीं है। समझ रहे हो कि नहीं भाई? क्लियर है बात? देखो अब इस इंफॉर्मेशन को थोड़ा डिकोड करना शुरू करते हैं। आइए यहाँ पे एक बढ़िया सा टेबल बनाते हैं और चीज़ों को ठीक से समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आप बहुत ध्यान से देखेंगे। अच्छा सवाल है, अच्छे अटेंशन की जरूरत पड़ेगी आपको। तो मैं सबसे पहले, बिकॉज इसमें काफ़ी सवाल थे, राइट, इसमें मेरे ख्याल से एक दो तीन चार पाँच छः, हाँ, पाँच सवाल थे, पाँच सवाल थे और मेंस लेवल का क्वेश्चन है, CAT का एक्चुअल क्वेश्चन है। तो सर्टेनली अगर आप इसको सात से आठ मिनट में भी सही तरीके से कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा, ये एक बड़ी अचीवमेंट होगी आपके लिए। आइए देखते हैं कैसे करना है, राइट। सबसे पहले जो सबसे मैं जो रन्स हैं मैं उस पर देखना चाहूँगा। जैसे थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स है ना, तुम लोगों ने रेशियोज पढ़ा है, तुम लोगों ने रेशियोज देखा है। यहाँ पे तुम्हें चीज़ों को थोड़ा सा सिस्टमेटिक लेके चलना चाहिए। जैसे कि थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स मुझे समझ में आता है कि ये चार बटे ग्यारह होता है। क्या आपको भी ये बात समझ में आती है? ठीक है, थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री सिक्स कितना होता है बेटा? चार बटे ग्यारह होता है। अगर ये बात आपने परसेंटेज में पढ़ी है और ये आपको ध्यान है तो बहुत अच्छी बात होगी। ठीक है, तो सचिन, सचिन का जो स्कोर है चौकों से, राइट, वो उसके टोटल स्कोर का चार बटे ग्यारह है। तो मैं यहीं से इस बात की शुरुआत करना चाहूंगा कि अच्छा चार बटे ग्यारह है, अब मैं देखूंगा कि सबसे छोटा मल्टीपल चार का क्या बन सकता है। मैं मानूंगा कि इसका टोटल स्कोर है ग्यारह, मान सकता हूं क्या? हाँ मान सकता हूं। क्यों? इस केस में ये चार रन चौकों से बनाएगा। ठीक है, स्मॉलेस्ट पॉसिबल स्कोर हम यहाँ पे देखना चाहते हैं, समझ रहे हो ना, एज पर दी क्वेश्चन। तो सचिन कितने चौके मार रहा है? एक चौका मार रहा है। अभी हमने सिर्फ एक एजम्पशन किया है बेटा, सारी बातें सही होनी चाहिए। ठीक है, ओके। अब सिक्सेस पे आए तो अट्ठारह दशमलव एक आठ ये कितना होता है भाई? ये दो बटे ग्यारह होता है। अगर इसने ग्यारह रन मारे हैं तो इसके फिर कितने आए? फिर तो सिर्फ दो ही रन आए छक्कों से, मतलब छक्का तो फिर एक भी नहीं पड़ेगा, गलत हो गया, यानी ग्यारह नहीं मार सकता। तो सबसे छोटा क्या करना पड़ेगा मुझे इसमें, ताकि ये छह का मल्टीपल हो, मुझे इसको तैंतीस लेना पड़ेगा।
बातें समझ में आ रही हैं कि नहीं बच्चों? कितना लेना पड़ेगा? 33 लेना पड़ेगा। जब मैंने 33 लिया तो अब मेरे पास यहाँ पे एक सिक्स आ गया, ठीक है, एक छक्का हो गया, एक छक्का हो गया तो यहाँ पे हमारे पास चार तीय बारह रन हो गए, बारह रन हो गए मतलब कितने चौके हो गए हमारे पास टोटल, अ, तीन चौके हो गए। कुल मिलाकर के हमने ये देखा कि ये जो हमने सचिन का जो टोटल स्कोर लिया वो कितना लिया बेटा, 33 रन लिया, 33 रन लिया। अगर 33 रन टोटल स्कोर है तो अब मुझे देखना है कि 26.4% of the total score of India that should be equal to how much, 33। अब कंडीशन क्या है कि ये भी एक इंटीजर होना चाहिए, ठीक है, सबके सब एक नेचुरल नंबर होंगे, एक प्राकृतिक संख्या होगी तभी तो ऐसा होगा। तो मैंने 33 और 100 और 26.4 को मैंने 264 लिखा और यहाँ पे एक जीरो और लगा दिया, चलेगा ना, ठीक है। मैं अब यहाँ पे इसको कैंसिल करता हूँ, 11 से 3 से गया, 11 से किया तो ये 2 से गया और 44 का 4 हो गया, ठीक है। यहाँ मैंने फिर से इसको कैंसिल किया तो ये 8 से गया, 8 से 1000 को काटेंगे 125। अभी तक तो सब कुछ सही चल रहा है, यहाँ तक सब कुछ सही चल रहा है कि टोटल स्कोर कितना हो गया, 125 का हो गया, राइट, सब कुछ सही है। तेंदुलकर ने कितना मारा, तेंदुलकर ने 33 रन मारा, कितने चौके मारे, कितने छक्के मारे, अभी तक ठीक चल रहा है। लेकिन सब कुछ प्राकृतिक संख्या होना कंपलसरी है, मुझे उम्मीद है ये बात आप समझ रहे हैं। सिमिलरली मैं सहवाग पे आऊंगा, सहवाग 20%, तो भैया साढ़े दस परसेंट कितना हो गया, साढ़े बारह, तो बीस परसेंट कितना हो गया, 25, यानी सहवाग ने 25 रन मारे, ठीक है। अभी आगे देखेंगे, विल सी भाई कितना प्रतिशत कैसे क्या हो रहा है। द्राविड़ का देखते हैं, द्राविड़ कितना मार रहा है, 8%, 125 का 8% कितना हो जाएगा, साढ़े बारह, अगर 10% है तो 1% कितना हो गया, 1% हो गया हमारे पास एक दशमलव दो पाँच, तो 2% कितना हो गया, ढाई परसेंट, यानी कि 10 रन हो गए, द्राविड़ ने 10 रन बनाए। <coughs> कैफ ने मारे 10%, तो 10% तो साढ़े बारह, यानी कि क्या हुआ, साढ़े बारह कोई मार सकता है क्या, नहीं मार सकता। यानी ये जो संख्या 125 है ये 125 संभव नहीं है। किस पॉइंट पे जाकर के हम लोग 125 को कैंसिल कर रहे हैं, ये बात तुम्हारे बुद्धि में आ रही है नहीं आ रही है, ठीक है। मैं ये कैलकुलेशन इरेज नहीं कर रहा हूं, एक और एक्स्ट्रा स्लाइड ले लेता हूं, ठीक है, ताकि जो नहीं हो सकता है वो भी तुम्हें पता होना चाहिए। तो हमने ये देखा कि 125 संभव नहीं है क्योंकि कैफ हमारे पास फिर साढ़े बारह परसेंट स्कोर, साढ़े बारह, अ, स्कोर करेगा, क्योंकि साढ़े बारह रन बनाना संभव नहीं है, या तो 12 होगा या 13 होगा, ठीक है। तो अब क्या करें, अब हम सीधा सीधा 125 का 2 गुना लेंगे, कितना लेंगे, 250 लेंगे, ठीक है। तो क्या 250 में बात बन रही है क्या? आओ जरा यहीं पे चेक करके देख लेते हैं, आइए यहीं पे चेक करके देखते हैं ना।
ढाई सौ में सब कुछ डबल हो जाएगा, यानी तेंदुलकर अपना छियासठ पे आ जाएगा, ये छियासठ हो जाएगा, ये पचास हो जाएगा, ये बीस हो जाएगा और ये पच्चीस हो जाएगा। तो सब सही ही चल रहा है यार, सब अभी तक तो ठीक ठाक लग रहा है, है ना। अगर हम देखें ढाई सौ में से कितना हो गया भाई, ये हो गया हमारे पास छियासठ प्लस पचास प्लस बीस प्लस पच्चीस, कितना आ गया बेटा, ये आ गया हमारे पास सौ, एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह और पचास, एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ आ रहा है। और ढाई सौ रन थे, तो बचा हुआ रन किसने मारा होगा, धोनी ने मारा होगा। देख लेते हैं कितना हो रहा है धोनी का भी। तो ये हमारे पास आ गया नौ, और इधर चार में से गया तो चौदह में से गया तो छः, एटी नाइन रन आ रहा है धोनी का। ज़रा एक बार बस ये वेरीफाई करेंगे कि ये जो 35.6% है किसका, ढाई सौ का, ये 89 के बराबर होना चाहिए। चलो करके देखते हैं ना, लेट्स डू इट. तो ऐसा करते हैं, ये डेसिमल यहाँ से हटा देते हैं, इस जीरो के साथ एडजस्ट कर देते हैं, ठीक है, और मल्टीप्लाई करके देखते हैं 25 से इसको तीन सौ छप्पन को, तीन सौ छप्पन को 25 से विभाजित करके देखते हैं। चाहो तो सीधा ही ऐसा करो ना, सीधा इसको चार से कैंसिल हो रहा है कर दो, और इसको जो है चार से कैंसिल करके देख लो तो कितना आ रहा है, ये एग्जैक्टली 89 आ रहा है। 89 आ रहा है मतलब तुम्हारा काम हो गया, everything is absolutely fine now. बात समझ में आ रही है? तो सर्वेश इतना ज्यादा टाइम नहीं लग रहा है, ठीक है, और तुमने इतना काम किया, अब तुम्हारे पांचों सवाल तुमने कर लिए, तुमने ये जो चार पांच मिनट स्पेंड किए हैं, अब तुमने पांचों सवाल का काम कर लिया, यही मेन काम था, ठीक है। आओ चलो आगे बढ़ेंगे और इस डेटा को कंप्लीट करेंगे। यहां तक ये लॉजिकल बातें थी, कैलकुलेशन और DI तो अब शुरू हो रही है, ये लॉजिकल बातें थी। आइए चलिए देखते हैं। तो हमें कुछ चीजें क्लियर हो गई कि टीम का जो टोटल स्कोर है वो है ढाई सौ। तेंदुलकर ने हमारे पास बनाए सचिन, इसने कितने बनाए थे बेटा, छियासठ। सहवाग, ये सचिन तेंदुलकर, ये सहवाग, सहवाग का बीस परसेंट था तो बीस परसेंट इन्होंने कितने बनाया भाई, पचास रन बनाया, राइट। द्राविड़ ने हमने देखा, सहवाग के बाद हमारे पास द्राविड़ था, द्रविड़ ने आठ प्रतिशत बनाए थे। आठ प्रतिशत कितना मैंने पीछे कैलकुलेशन की थी अभी, राइट, इट वाज बीस पच्चीस और एटी नाइन, ठीक है। तो ये हमारे पास बीस पच्चीस और एटी नाइन आ गया था, ये हो गया बीस और कैफ का पच्चीस और धोनी का एटी नाइन। क्या बात है, धोनी का ज़माना था उस समय, तेंदुलकर जा रहा था और धोनी आ रहा था, उस टाइम की बात है, उसी टाइम का सवाल है ये, है ना। चलो बहुत काफ़ी बढ़िया सा सवाल मिल रहा है। ओके, अब इसमें कितने चौके हैं, कितने छक्के हैं, सारी बातें ही मुझे ऐसा लगता है इस तरह के सवाल में आपको, हालांकि जो चीज़ जहाँ पूछ रहे हैं उसी पे फोकस करो तो ज़्यादा बढ़िया है, है ना। ये टोटल रन हो गया, ये तुम्हारे पास चौके हो गए, ये तुम्हारे पास छक्के हो गए, और ये तुम्हारे पास डबल हो गया और ये हो गया सिंगल, ठीक है, टूज एंड वंस। अब जहां पे भी जो भी पूछ रहे हैं वो देख लेंगे। How many runs Dravid score, how many runs Dravid score in singles. Dravid ने सिंगल्स में कितना रन स्कोर किया? बहुत आसान है, द्रविड़ पे फोकस करते हैं। 40% इसने जो है चौकों से मारे। द्रविड़ का रन कितना था? 20, 20 का 40% कितना हो जाएगा बेटा? 40% 8 हो जाएगा ना, राइट। तो इसने 8 रन जो है वो चौकों से मारे, 0 रन मारे छक्कों से। अब जो 12 रन है वो 2/1 के अनुपात में होगा, जितने सिंगल हैं उतने ही डबल होंगे, ठीक है। तो 12 को अगर मैं 1/2 के अनुपात में बांटूंगा तो 4 और 8 होगा कि नहीं, यानी कि 4 सिंगल और 4 डबल। समझ रहे हो कि नहीं बच्चों? 4 सिंगल और 4 डबल। इन्होंने पूछा how many runs Dravid score in ones, तो वंस में कितने स्कोर किए इसने? 4 रन स्कोर किए हैं भाई। आंसर क्या हो जाएगा? सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। बातें समझ में आती हैं? हैं, 5 गलत बोल रहे थे ना अभी लूसीफर, ठीक है। बहुत ही बढ़िया सवाल है, fantastic question, right, just loving it, I hope even you love it. How many runs did Dravid score in singles? 4 run समझ में आ गया आपको। आगे बढ़ेंगे, ये कैलकुलेशन हमने कर रखी है, अब जहां जो क्वेश्चन आएगा वही वाली कैलकुलेशन करेंगे, अननेसेसरी कोई कैलकुलेशन नहीं करने जा रहे। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या कह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे हैं the player who had who has made the maximum number of boundaries, सबसे ज्यादा बाउंड्रीज किसने मारे हैं। अब देखो बाउंड्रीज का मतलब भी देखो इन्होंने साफ साफ दे दिया है, राइट। CAT का क्वेश्चन है, बहुत साफ इंफॉर्मेशन देते हैं, कोई कंफ्यूजन का स्कोप नहीं है। अगर किसी का क्रिकेट में इंटरेस्ट नहीं है, वो बाउंड्री में चौके छक्कों में कंफ्यूज हो रहा है, तो यहाँ दे रखा है बाउंड्री का मतलब चौके। तो सबसे ज्यादा चौके किसने मारे हैं ये पूछा गया, नंबर ऑफ बाउंड्रीज, ठीक है, परसेंटेज ऑफ बाउंड्रीज नहीं, नंबर ऑफ बाउंड्रीज। तो यहाँ पे हमें बाउंड्रीज देखने पड़ेंगे। ये कितना था बेटा? ये था चार बटे ग्यारह, तो चार बटे ग्यारह किसका? छियासठ का। तो ये हो गए 24, इसने 24 रन मारे मतलब 6 चौके मारे, कितने? अपने तेंदुलकर ने, ठीक है। इसने 16% रन मारे, 16% किसका? 50 का, तो कितने हो गए? 8 रन हो गए, 8 रन मतलब 2 चौके मारे। समझ रहे हो कि नहीं भाई? क्या आप तो ये पहले ही बेचारा 25 रन पे ही है, इसका है द्राविड़ का हमने यहाँ पे गलत लिखा है, नंबर ऑफ चौके लिख रहे हैं तो 2 चौके हो जाएंगे द्राविड़ के, ठीक है। क्या आपका मैं देखूंगा भी नहीं, सिर्फ मैं अब सीधे सीधे अपने धोनी पे आना चाहूंगा। धोनी ने 22.47% रन जो इसने बनाए थे वो किससे बनाए थे? चौकों से बनाए थे। तो ये कितने हो जा रहे हैं जरा देखते हैं यार। <coughs> अब देखो ये तो 24 से कम ही होगा ना, ये तो 24 से कम ही होगा, है ना, बिकॉज तेंदुलकर का देखो च-, छह चौक 24 तो हो ही चुका है। तो मैं इसमें कैलकुलेशन नहीं करूंगा, आई अवॉइड दिस कैलकुलेशन, क्योंकि यहीं पे मुझे पता लग जाता है कि भाई इसके 24 रन है और ये 22.5 है। अगर 100 का होता तब 22.5 होता, ये तो 89 ही है तो इससे कम ही होगा। तो मैं इसमें यहीं पे मार्क कर दूंगा तेंदुलकर। तो देखो यही कैलकुलेशन अवॉइड करने का तरीका है ना, कि हम थोड़ा अगर लॉजिकल होके सोचते हैं तो कहाँ अवॉइड कर सकते हैं, ये बात भी हमें समझ में आती है, ठीक है बच्चों।
So the maximum number of boundaries किसने मारे हैं? तेंदुलकर ने मारे हैं। आगे बढ़ूंगा मैं, उम्मीद करता हूं तुम्हें समझ में आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूं। Which of the following is India's minimum possible total score? ये हमने पहले ही डिकोड कर रखा है, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। What is the answer? 250। अब देखो तुमने बेसिक काम कर लिया, फिर क्वेश्चन करने में कितना टाइम लग रहा है भाई? 30 सेकेंड, 15 सेकेंड, 5 सेकेंड में हर क्वेश्चन निपटते जा रहे हैं। स्टार्टिंग में जो आपने 4-5 मिनट लगाए वो लगाए, और वो लगाना पड़ेगा, क्वेश्चन का स्तर ऐसा है, लेवल अच्छा है, ठीक है। आओ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the total number of run scored in boundaries. अब यहाँ पे देखो बाउंड्रीज में इन्होंने 4s एंड सिक्सेस दोनों बोले हैं, by Indian batsman are. Total इन्होंने कितने रन बनाए हैं 4s एंड सिक्सेस में? तो ये कैलकुलेशन अभी पीछे हमने की थी, आओ एक बार जरा पीछे से ही इस डेटा को नोट कर लेते हैं। हमने देखा था कि इसने 6 2 2 है, 6 2 2 जो कर लिया था वो लिख लेते हैं, ठीक है। 6 2 2 कहाँ चला गया भाई, ये रहा 6 2 2। और कैफ ने कितने बनाए थे, कितने चौके मारे कैफ ने? 64% अपने स्कोर का, 64% अपने स्कोर का। अपना स्कोर कितना है इसका? अपना स्कोर है इसका, अ, 25। तो देखो कैसे करोगे, 64 को ना मैं लिखता हूँ चार गुने सोलह। क्यों लिखता हूँ? क्योंकि ये 25 गुने चार बन जाता है 100 और स्कोर आ जाता है मेरे पास 16, यानी कि 16 का मतलब कितने चौके मारे इसने? 4 चौके मारे, ठीक है। और धोनी का भी चलो देख ही लो भाई, धोनी ने भी कितना मारा ये भी देख लो। तो साढ़े बाईस दशमलव, बाईस दशमलव forty seven upon hundred into eighty nine है ना, धोनी का 89 था। तो ये देखो जरा कितना आ रहा है, ये कैलकुलेशन थोड़ी सी लंबी हो रही है बट चलो देख लेते हैं कितना आ रहा है, है ना। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूं, अगर मैं इसको राउंड ऑफ कर लूं, राउंड ऑफ कर लूं, मैं इसको अगर 90 मान लूं, कितना मान लूं, 90 मान लूं, फिर मैं 4 का नियरेस्ट मल्टीपल देख लूंगा, ठीक है। मैंने बड़ा किया है, ध्यान रखना, मैं 9 से 90 से मल्टीप्लाई करके इसका 4 का नियरेस्ट मल्टीपल देखूंगा और मैंने बड़ा किया है। यहाँ पे अगेन देखो लॉजिकल अप्रोच यूज कर रहे हैं, पूरी कैलकुलेशन करने की बजाय कैलकुलेशन में भी मैं अप्रोक्सीमेशन यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो आइए मल्टीप्लाई करके देखते हैं 9 से, 9 से किया मैंने तो 9 सते हमारे पास आ गया 63, हाथ में 6, और 9 चौक 36, 36 और 6 हमारे पास आ गया 42, 4 और 18, 18 4 22, 2, 18 और 2 20, ठीक है। और 2 डेसिमल प्लेसेस हैं, तो ये हमारे पास, अ, 2 डेसिमल प्लेसेस हैं, एक डेसिमल प्लेस रह जाएगा और इसको हम 100 से डिवाइड करेंगे, 100 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, इतना आएगा, यानी 20.22 आ रहा है। यानी इसने कितने रन मारे होंगे चौकों से, 20 रन मारे होंगे, है ना। दशमलव एक्स्ट्रा आ रहा है बिकॉज हमने एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई किया है, तो मतलब कितने चौके मारे इसने, 5 चौके मारे, ठीक है। इसने 5 चौके मारे, 20 रन मारे चौकों से, ठीक है। हमें तो फिलहाल अभी चौके छक्के सब चाहिए, तो चलो भाई छक्के भी देख लो, छक्के कोई दिक्कत ही नहीं है। ये कितना हो गया, ये दो बटे ग्यारह हो गया, किसका, 66 का, तो इसने दो छक्के मारे। भाई तेंदुलकर भाई साहब ने बारह रन मारे यानी दो छक्के मारे, ठीक है। और इसने चौबीस प्रतिशत रन मारा था सहवाग ने, सहवाग तो छक्के बहुत मारता ही था, है ना। तो भाई सोलह परसेंट यहाँ था तो चौबीस परसेंट, तो चौबीस बटे सौ गुने पचास, तो अड़तालीस रन दिख रहे हैं मुझे, है ना। अड़तालीस रन, अड़तालीस यानी कितने हो गए, आठ। अरे बाबा क्या बात है, आठ छक्के मारे, क्या बात है। सहवाग ने मतलब मजे दिला दिए इस मैच में, बहुत बढ़िया। और अपना धोनी, धोनी कितने मारे, थर्टी थ्री पॉइंट सेवन, किसका, एट्टी नाइन का, है ना। फिर से क्या करो, फिर से नाइन्टी ले लो और नियरेस्ट मल्टीपल सिक्स का जो उससे छोटा होगा वो कर देना। समझ रहे हो ना कैलकुलेशन की टेक्निक, ठीक है। आओ देखो जरा मल्टीप्लाई करके देखते हैं कितना आ रहा है। नौ सते तिरसठ, छः और सत्ताईस और छः तैंतीस, तीन, तैंतीस और तीन छत्तीस, तो thirty six point three three आ रहा है। यानी मैं क्या लूंगा, छत्तीस ही लूंगा ना, छत्तीस लूंगा मतलब कितने मारे, छह छक्के मारे। तो इस तरीके से हमें सब कुछ पता लग गया बेटा। टोटल चौके कितने हो गए, टोटल चौके हो गए चार, छः, दस, चौदह, चौदह गुने चार, चौदह चौक छप्पन, छप्पन तो इसके हो गए चौकों से, और छक्के कितने लगे सोलह, सोलह छक छियानवे, यानी टोटल रन जो इन्होंने चौके छक्कों से जड़े हैं, राइट, चौके छक्कों से जड़े। हमने कुछ मिस तो नहीं किया, एक बार चेक करो जरा, हैं हमने कुछ मिस तो नहीं किया, एक बार ही देख लो, हैं हमने कुछ मिस कर दिया यहाँ पे, है ना। आओ इसको ठीक कर लेते हैं। हमने भी ये, ये डेटा हमारा यहाँ पे थोड़ा हिडन रह गया था बिकॉज ये डायलॉग बॉक्स नीचे आ रहा था, बट कोई बात नहीं, अभी ठीक कर लेते हैं। तो हमने धोनी का छः छक्का था और बाकी तो ज़ीरो परसेंट पे थे, तो बाकी सब सही चल रहा है। तो ये सोलह छक्के तो सही हैं। चौकों में शायद हमने कुछ मिस किया, एक बार देख लेते हैं। दस और ये सत्रह, बिल्कुल सही सत्रह है, तो सत्रह चौक कितना हो जाएगा, सत्रह चौक अड़सठ होता है ना, अड़सठ होता है। तो सिक्सटी एट को अगर मैं इसमें जोड़ूं तो नंबर कितनी संख्या आ गई भाई, कितनी संख्या आ गई, चौदह चार आ गया है। अच्छा ये क्या नंबर ऑफ बाउंड्रीज कहा है इन्होंने, क्या कहा है, टोटल नंबर ऑफ नहीं रन्स कहा है इन्होंने, run scored in boundaries, runs कहा है। तो चार वाला ऑप्शन मुझे क्यों नहीं दिख रहा है। सहवाग के दो सिक्सेस हैं, दो सिक्सेस हैं और हमने काउंट नहीं किया क्या दो सिक्सेस को। ये कितने हो गए, छः और दो, छः और दो ये हो गए आठ, है ना। अच्छा सहवाग के हमने सिक्सेस ज़्यादा कर दिए क्या, आओ जरा चेक।